ये वीडियो Sonipat के औद्योगिक क्षेत्र में मौजूद बच्चों की साइकिल बनाने की फैक्ट्री की है, जहां अचानक Short Circuit के चलते आग लग गई, जिससे फैक्ट्री मालिक को दिवाली से ठीक पहले लाखों रुपए का नुकसान हुआ है। अचानक लगी आग धीरे धीरे पूरी फैक्ट्री में फैलती चली गई। मौके पर मौजूद लोगों ने दमकल विभाग के साथ साथ पुलिस को भी इसकी सूचना दी, जिसके बाद दमकल की एक के बाद एक 8 गाड़ियां मौके पर पहुंची और दमकल विभाग के कर्मचारी जी जान से आग बुझाने में जुट गए, जिसका नतीजा था कि 2 घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद आखिरकार आग पर काबू पा लिया गया।
बिजली इलेक्ट्रिक शॉर्ट हो गई, उससे कोई ये लग रहा है अभी संभावना उसी से हुई है।
थोड़ा 80-90 घंटे।
किस चीज़ की फैक्ट्री थी, क्या बन रहा था इसमें?
ये साइकिल वगैरह बनती बच्चों की।
फायर की गाड़ी मौके पर पहुंच गई थी,
फायर की गाड़ी आ गई थी लगभग मौके पर।
आग पर काबू पा लिया है।
हाँ, आग पर काबू पा गया, पूरी तरह कंट्रोल है 100।
लाखों का नुकसान इसमें कहीं है।
हाँ, नुकसान तो है, काफ़ी काफ़ी नुकसान, जाना कोई नुकसान नहीं।
कोई जान का नुकसान तो नहीं? क्या नाम आपका?
किस नाम से थी फैक्ट्री?
राज सिंह दलाल। फैक्ट्री में अलग अलग फर्में कोई हैं अलग अलग, वो भाई को पता है, बड़े वाले भाई जो संभालते थे।
मैं तो साइकिल बनाने का काम होता था।
मेन साइकिल के पहले पार्ट्स बनते हैं और साइकिल बनती है, बच्चों की साइकिल।
आग लगी हुई है।
ये इंडस्ट्री एरिया है अपना डबल स्टोरी, यहाँ पे आग लगी है। हमें जैसे पता लगा हम अपने साथियों के साथ आए हैं और फायर ब्रिगेड को भी हमने फ़ोन किया, साथ के साथ दो गाड़ियाँ आई है, अब लगातार गाड़ी आ रही है। और ये साइकिल की फैक्ट्री है, सुनील दलाल जी की फैक्ट्री है, जिनमें कि नीचे वाला फ्लोर में तो अभी ठीक है, आग पे काबू पा लिया गया है।
किस चीज़ की फैक्ट्री थी ये?
ऊपर में आप देख सकते हैं कि ऊपर वाला फ्लोर है उसमें जो है ये लगे हुए हैं और बहुत जल्दी आग पे काबू पा लिया जाएगा।
काफ़ी नुकसान है,
नुकसान के बारे में तो आपको सुनील दलाल जी बताएंगे, हमें आकलन नहीं है इस चीज़ का। बाकी जो भी हुआ है बहुत ही गलत हुआ है। उसमें एक मजदूर भी है, सुलझ गया। जब पुलिस वाले यहाँ पे आए, पुलिस वाले का काम होता है कि जो भी कैजुअलिटी हुई है उसको साथ के साथ उस पर उसको हॉस्पिटल पहुँचाने का काम होता है, पर इन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया।
इस दौरान लोगों ने पुलिस की कार्रवाई से नाराजगी भी जताई। इस आगजनी में एक मजदूर भी झुलस गया है, जिसे काफी देर बाद अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उसका इलाज चल रहा है। इससे पहले फैक्ट्री में आग लगने की सूचना जैसे ही फैली, मजदूरों में अपनी जान बचाने के लिए भगदड़ मच गई। बाहर जाने के बाद मजदूरों ने दमकल विभाग के साथ लगकर आग बुझाने में भी मदद की।
हमें सूचना मिली थी कि IT चौक के पास में कोई फैक्ट्री है, उसमें आग लगी हुई है। जो मौके पर जाकर देखा तो IT चौक के पास जो फैक्ट्री है, साइकिल बनाने की फैक्ट्री है, जिसमें कोई Short Circuit की वजह से आग लग गई थी, जिसमें बुझा दिया गया है और फायर ब्रिगेड की मदद से उसको काबू कर लिया गया है।
कोई जानी माली नुकसान तो नहीं है।
अभी तक कोई ऐसे भारी नुकसान नहीं हुआ है। एक जो वहाँ पे वर्कर था उसके हाथ में आग बुझाते टाइम थोड़ी सी आग लगी है, जिसका ट्रीटमेंट सिविल हॉस्पिटल में चल रहा है।
बहरहाल अभी तक हुई जांच में आग लगने की वजह Short Circuit बताई जा रही है। बाकी देखना होगा कि पुलिस की जांच में क्या सामने आता है। Sonipat से सनी मलिक, punjab kesari टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।